गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम करेंगे कॉजेज ऑफ बाइपोलर डिसऑर्डर, द्विध्रुवीय विकृति के कारण। पिछले वीडियो में हमने द्विध्रुवीय विकृति के प्रकार और लक्षणों को समझा था। उत्साह विषाद विकृति कह लीजिए या द्विध्रुवीय विकृति कह लीजिए। तो कारण में जो सबसे पहला कारण है वो है न्यूरोट्रांसमीटर। तो कई अध्ययनों से ये स्पष्ट हुआ है कि डिप्रेशन के समान जो उन्मादी घटनाएं हैं उनकी अनुभूति में भी न्यूरोट्रांसमीटर का हाथ होता है। जब हमने यूनिपोलर डिसऑर्डर किया था जिसमें विषाद को पढ़ा था तो उसके कारणों में हमने न्यूरोट्रांसमीटर की बात की थी। न्यूरोट्रांसमीटर का हाथ जो है वो द्विध्रुवीय विकृति में भी होता है और उन्मादी अनुभूतियां जो होती हैं उनमें भी न्यूरोट्रांसमीटर का हाथ होता है। पोस्ट एटॉल यानी पोस्ट और उनके सहयोगियों ने 1980 में अपने अध्ययन में ये पाया था कि नॉरपाइनफ्राइन जो हार्मोन है उसकी मात्रा अधिक होने से व्यक्ति में उन्मादी अनुभूतियां अधिक होती हैं तथा उसका स्तर निम्न होने से व्यक्ति में विषादी अनुभूतियां जो हैं वो अधिक होती हैं। तो इसका जो समर्थन है वो टेलनर और उनके सहयोगी थे, उन्होंने भी किया था कि जब द्विध्रुवीय विकृति के रोगियों को रेस्पाइन दिया जाता है जिससे रोगी के ब्लड को कम कर दिया जाता है तो इससे नॉरपाइनफ्राइन की आपूर्ति मस्तिष्क में कम हो जाती है तथा रोगियों के जो उन्मादी लक्षण हैं वो कम हो गए। इससे ये स्पष्ट हो जाता है कि नॉरपाइनफ्राइन का स्तर ऊंचा होने से उन्मादी घटनाओं का अनुभव होता है और उच्च नॉरपाइनफ्राइन की मात्रा तथा उन्मादी अनुभूतियों के संबंध का समर्थन लिथियम नामक औषधि के प्रभावों को देखने के लिए भी कुछ शोध किए गए थे और उनसे भी इसका जो है ना संबंध समर्थन निकल कर आया था। तो कुछ जो अध्ययन थे वो उनसे ये स्पष्ट होता है कि लिथियम एक औषधि है जो मस्तिष्क के मुख्य भागों में नॉरपाइनफ्राइन के स्तर को कम करके उन्मादी लक्षणों को कम कर सकता है। तो इससे ये स्पष्ट होता है कि उन्माद जो है वो अपने आप में उच्च नॉरपाइनफ्राइन की मात्रा से संबंधित होता है। तो हमने जब विषाद की कारणों की बात की थी तो हमने उस समय देखा था कि जो नॉरपाइनफ्राइन की मात्रा यदि कम होती है तो व्यक्ति को विषादी अनुभूतियाँ होती हैं और उसकी मात्रा अधिक होने से व्यक्तियों को उन्मादी अनुभूतियाँ होती हैं। सेकंड जो कारण है उसकी हम बात करेंगे वो है सोडियम आयन एक्टिविटी।
तो मेल्जर मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने 1991 में ये बताया कि उन्माद और विषाद का जो कारण है वो पूरे मस्तिष्क में न्यूरॉन झिल्लियाँ जो होती हैं उनमें सोडियम आयंस का दोषपूर्ण संचार है। अगर मस्तिष्कीय सूचनाओं को सचमुच में ठीक ढंग से संचारित होना है तो सोडियम आयन का न्यूरॉन झिल्ली के अंदर और बाहर, आगे तथा पीछे ठीक ढंग से उनका संचार होना आवश्यक है। और जब इन आयनों का संचार ठीक ढंग से होता है तो एक न्यूरॉन ना तो ज़रूरत से ज़्यादा किसी उद्दीपक से उत्तेजित होगा और ना उसके प्रति जो है वो विरोध दिखलाएगा। तो इसके विपरीत कुछ जो अध्ययन थे, उनका जो अध्ययन करता थे, उनका ये विश्वास था कि यदि आयन का अनुचित संचरण, जो ट्रांसपोर्टेशन है, संचरण है, हुआ तो न्यूरॉन बहुत आसानी से या तो उत्तेजित हो जाएगा या फिर बहुत मुश्किल से उत्तेजित हो पाएगा। तो पहली अवस्था की असामान्यता, यानी बहुत आसानी से जब उत्तेजित होगा तो वो पहली अवस्था कहलाएगी। तो पहली अवस्था की असामान्यता से उन्माद यानी मेनिया तथा दूसरी अवस्था की जो असामान्यता है उससे डिप्रेशन होता है। यानी जब बहुत आसानी से उत्तेजित होता है तो व्यक्ति उत्साहित हो जाता है और जब बहुत मुश्किल से आयन जो है उत्तेजित का जो संचरण है वो होता है तो मुश्किल से तो वो उत्तेजित हो पाएगा, तो इससे जो है विषाद उत्पन्न होता है। तो सोडियम आयन के संचरण में, ट्रांसपोर्टेशन में इस तरह के दोष होने से न्यूरॉन की झिल्लियों में होने वाले सामान्य परिवर्तनों में दोष उत्पन्न हो जाता है। यानी जब आ, सोडियम आयंस का जो ट्रांसपोर्टेशन है, इस तरह के दोष से न्यूरॉन की जो झिल्लियाँ होती हैं उनमें सामान्य परिवर्तन में दोष उत्पन्न हो जाता है, जिसका परिणाम ये होता है कि व्यक्ति का जो मूड है वो एक छोर से दूसरे छोर तक परिवर्तित होता रहता है। तो इस तरह से जो है ये आयन एक्टिविटी जो है इनसे भी व्यक्ति में उत्साह विषाद उत्पन्न होता है। अब हम थर्ड कारण की बात करेंगे, वो है जेनेटिक फैक्टर्स, यानी जो जननिक कारक जो होते हैं, जो जीन्स होते हैं। तो कुछ अध्ययन ऐसे भी हुए हैं जिनसे ये पता चलता है कि बाइपोलर डिसऑर्डर यानी द्विध्रुवीय विकृति या उत्साह विषाद विकृति का कारण हेरिडिटी होता है, आनुवंशिकता होता है। ये उन व्यक्तियों में अधिक पाया जाता है जिनके पेरेंट्स, माता-पिता या अन्य नज़दीकी संबंधियों में ये पहले हो चुका हो। तो जब हम फै, फैमिली वंश वृक्ष अध्ययन की बात करें तो वो जो अध्ययन है उनसे ये समर्थन मिलता है और उन अध्ययनों के आधार पर ये पता चलता है कि द्विध्रुवीय विकृति वाले व्यक्तियों के नज़दीकी जो संबंधी होते हैं उनमें इस रोग के उत्पन्न होने की संभावना चार से पच्चीस प्रतिशत तक होती है, जबकि जो सामान्य व्यक्तियों के नज़दीकी संबंधियों में इस रोग के होने की संभावना मात्र वन परसेंट ही होती है। तो जो एकांगी जुड़वा बच्चे हैं उनका एक बच्चे को यदि द्विध्रुवीय विकृति है तो सेवेंटी परसेंट ये उम्मीद है कि जो दूसरा जो बच्चा है उसमें भी ये रोग विकसित हो जाएगा। और जो भ्रातीय जुड़वा बच्चे होते हैं उनमें किसी एक में यदि द्विध्रुवीय विकृति है तो दूसरे में इसकी होने की संभावना 25 परसेंट ही होती है। यानी एकांगी जुड़वा बच्चे जिनको हम आइडेंटिकल ट्विंस कहते हैं, ये बच्चे जो है एक ही एग के फर्टिलाइजेशन से जो बच्चे होते हैं जिनकी शक्ल वगैरह और सब एक जैसा होता है, और दूसरे फ्रेटर्नल ट्विंस होते हैं जिनको हम भ्रातीय जुड़वा बच्चे कहते हैं, वो जो है जब यूट्रस में दो अलग-अलग एग के फर्टिलाइजेशन से जो बच्चे उत्पन्न होते हैं उनको हम, तो कहने का मतलब ये है कि जितना अधिक ब्लड रिलेशन होगा उतना ही रोग के होने की संभावना अधिक होगी। तो इस तरह से जो जेनेटिक फैक्टर्स हैं जिसमें बेसिकली जो हेरिडिटी है वो वंशानुक्रम जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है द्विध्रुवीय विकृति उत्पन्न होने में। और एंड फोर्थ जो हमारा कारण है वो है स्ट्रेस, तनाव। तो कई अध्ययनों से इस बात की पुष्टि हुई है कि द्विध्रुवीय विकृति का कारण तनाव भी होता है। कई अध्ययन ये स्पष्ट रूप से बताते हैं कि जो उन्मादी घटनाओं का करीब दो तिहाई घटनाओं का कारण जिंदगी में कुछ ना कुछ तनाव का होना होता है। ये भी देखा गया है कि तनावपूर्ण घटनाएं उन व्यक्तियों में उन्मादी अवस्था उत्पन्न कर देती हैं जिनमें द्विध्रुवीय विकृति का कोई पुराना इतिहास हो। तो जैसे हम एक उदाहरण से इसको समझ सकते हैं कि द्विध्रुवीय विकृति के उन रोगियों में जिन्हें लिथियम देकर उपचार किया जा रहा था, उस समय उन्मादी अवस्था काफ़ी बढ़ गई जब इन रोगियों को एक बड़े आंधी तूफान से हुई तबाही के परिणाम स्वरूप तनावपूर्ण स्थिति का सामना करना पड़ा। तो कुछ लोगों का ये मत है कि विषादी या उन्मादी रोगियों के साथ रहना अपने आप में ही तनावपूर्ण होता है, जिससे फिर सामान्य व्यक्ति में भी द्विध्रुवीय विकृति उत्पन्न होने की संभावना उत्पन्न हो जाती है। तो जो मोल्स मनोवैज्ञानिक थे उन्होंने अध्ययन में ये पाया था कि विषादी अवस्था में होने पर उनके साथ रह रहे व्यक्तियों में भी करीब 40 परसेंट जो व्यक्ति हैं उनमें भी विषादी रोग विकसित होने की संभावना अधिक होती है। तो इस तरह से बच्चों ये स्पष्ट होता है कि द्विध्रुवीय विकृति उत्पन्न होने में इन कारकों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, जिसमें न्यूरोट्रांसमीटर है, सोडियम आयन एक्टिविटी है, जेनेटिक फैक्टर्स हैं और स्ट्रेस है। तो इस तरह से बच्चों हमारा आज ये चैप्टर जो था मूड डिसऑर्डर का, ये कंप्लीट होता है। आप लोग वीडियोस को पूरा देखें और बुक में से अरुण कुमार सिंह की बुक आप खरीद लें और उसमें आपको पूरे टॉपिक्स मिल जाएंगे। Thank you.